हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल बिंदास पढ़ पे। तो आज अपन करने जा रहे हैं मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस अपने UNIT AND DIMENSION topic के, मात्रक और बीमा टॉपिक के। तो इसके अंदर मैं आपको मतलब जो टॉप टेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं वो कराऊंगा, जो काफ़ी एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। मेन अगर मैं वो क्वेश्चन कराऊंगा तो फिर आपको UNIT AND DIMENSION के क्वेश्चन कैसे करने हैं उसका आइडिया हो जाएगा, मतलब कैसे क्वेश्चन आते हैं। तो शुरू करते हैं आज का अपना फर्स्ट क्वेश्चन। तो आज का अपना फर्स्ट क्वेश्चन है सी जी एस यूनिट मीन। तो मतलब सी जी एस यूनिट का क्या मतलब होता है? तो बेसिकली ये यूनिट है जिससे अपन, ये मात्रक है जिससे अपन किसी वस्तु को मापते हैं। तो यहाँ पे सी जी एस यूनिट का मीन है सी, सी डिनोट करता है सेंटी, सेंटीमीटर, जी डिनोट करता है ग्राम को और एस डिनोट करता है सेकंड को। तो यहाँ पे अपने को अगर मास दिया हो, द्रव्यमान दिया हुआ हो तो अपन उसको ग्राम में मापेंगे, ठीक है। सी जी एस यूनिट में अपने को द्रव्यमान किसमें मापेंगे, अपन ग्राम में मापेंगे मास को। दूरी को किसमें मापेंगे, सेंटीमीटर में मापेंगे सी जी एस यूनिट में, और अपने टाइम को सेकंड में मापेंगे। तो बेसिकली तीन टाइप की यूनिट्स होती हैं। एक होती है सी जी एस यूनिट जो मैंने आपको बता दी, सेकंड होती है एम के एस यूनिट, ठीक है, एम के एस यूनिट, एक होती है एफ पी एस यूनिट, ठीक है। तो अब मैं आपको एम के एस और एफ पी एस के बारे में बता देता हूँ। ये हो गई अपनी एम के एस, ठीक है। तो इसका मीन क्या होता है, यहाँ पे एम डिनोट करता है, एम डिनोट करता है मीटर को, ठीक है, के डिनोट करता है के जी को और एस डिनोट करता है सेकंड को। तो दोस्तों इसके अंदर जहाँ भी अपने को लंबाई या दूरी कुछ भी दिख जाए, लेंथ दिख जाए, उसको अपन मीटर में मापेंगे, ठीक है, और मास दिख जाएगा उसको अपन केजी में मापेंगे, और जहाँ पे टाइम दिख जाएगा उसको अपन सेकंड में मापेंगे। अपन बात कर लेते हैं एफ पी एस यूनिट की, ठीक है। तो एफ डिनोट करता है यहाँ पे फुट को, ठीक है, पी डिनोट करता है पाउंड को, पाउंड को, ठीक है, और एस डिनोट करता है सेकंड को। तो यहाँ पे अपन लेंथ को फुट में मापेंगे और जो मास वजन होता है उसको अपन द्रव्यमान को मा-, मापेंगे पाउंड में और टाइम को मापेंगे सेकंड में। तो दोस्तों मैंने आपको बता दी कि तीन टाइप की यूनिट्स होती हैं, जो कौन कौन सी होती है। एक तो सी जी एस यूनिट होती है, अपने क्वेश्चन में पूछा था सी जी एस यूनिट का मीन क्या होता है, यहाँ पे सी और जी और एस का मीन क्या है, मैंने पहले आपको वो समझाया है। उसके बाद में मैंने बताया कि मतलब तीन टाइप यूनिट होते हैं, दूसरी होती है अपनी एम के एस और थर्ड होती है ए पी एस, इनका मीन समझा दिया है। तो दोस्तों मैंने इससे पहले UNIT AND DIMENSION topic आपको पढ़ाया है काफ़ी अच्छे से। अगर वो टॉपिक आप कर लोगे तो मेरा दावा है, गारंटी है कि आप UPSC, RPSC तक के भी क्वेश्चन गलत नहीं करोगे। डेफिनेटली एक भी क्वेश्चन आपका गलत नहीं होगा। वो वीडियो आप अच्छे से देखना, आपको ए टू जेड क्वेश्चन समझ आ जाएंगे। तो अपन दोस्तों आगे बात कर लेते हैं। अपना सेकंड क्वेश्चन है द ऐसा यूनिट ऑफ टेम्परेचर। तो टेम्परेचर की ऐसा यूनिट क्या होती है? तो दोस्तों बेसिकली टेम्परेचर एक फंडामेंटल क्वांटिटी है, मूलभूत राशि। तो अपन मैंने आपको बता दिया कि सात मूलभूत राशियाँ होती हैं। तो दोस्तों आप देखना ये इस टॉपिक का वीडियो, आपको सब कुछ अच्छे से क्लियर हो जाएगा। तो बेसिकली तो तीनों ये टेम्परेचर यूनिट है अपने सेंटीग्रेड, फारेनहाइट और केल्विन, ठीक है, और ऑल ऑफ दीज। लेकिन इसकी ऐसे यूनिट अपनी केल्विन होती है, ठीक है। तो दोस्तों अपने सेकंड क्वेश्चन का आंसर होगा केल्विन। अब चलते हैं अपने थर्ड क्वेश्चन के ऊपर।
अपना थर्ड क्वेश्चन है number of total fundamental quantities, तो कितनी मूलभूत राशियाँ होती हैं? तो दोस्तों मैंने बता दिया आपको सात होती हैं। ये अपनी लेंथ, मास, द्रव्यमान और वो, ठीक है, टेम्परेचर और अपना करंट, तो ये सात होती हैं। और भी हैं दो, दो तीन, तो आप वो वीडियो देख लेना, आपको पूरी अच्छे से क्लियर हो जाएंगी। अब आगे चलते हैं अपना next question, the SI unit of velocities. तो दोस्तों अपने को एसआई UNIT फाइंड करने से पहले अपने को वेलोसिटी अपन मतलब जिस भी क्वांटिटी की मतलब एसआई UNIT फाइंड करेंगे उसका फॉर्मूला आना चाहिए, तो उससे अपना काफ़ी आसानी हो जाएगा। और ये अपनी जितनी भी एसआई UNIT बनती हैं ये अपनी फंडामेंटल क्वांटिटीज से बनती हैं। तो देखो दोस्तों अपना क्वेश्चन अपन देखते हैं, the SI unit of velocity, तो इसका आंसर है metre, metre per second, metre per second square या नन ऑफ these. तो दोस्तों इसको अपन सोल्व कर लेते हैं। तो वेलोसिटी वेग, वेग का फॉर्मूला होता है डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम, ठीक है। तो डिस्प्लेसमेंट क्या है? डिस्प्लेसमेंट एक दूरी है, ठीक है। और अब अपने ऐसे UNIT में दूरी को किसमें मापते हैं? मीटर में, और टाइम को किसमें मापते हैं? सेकंड में, ठीक है। तो आप वीडियो देखना, क्लास देखना, अच्छे समझ आ जाएगा। तो अपनी इसकी एस UNIT हो जाएगी मीटर पर सेकंड, तो अपना ऑप्शन सही, सही हो जाएगा दो नंबर का, मीटर पर सेकंड वेलोसिटी की एस UNIT होती है। सेम अपन एक्सेलरेशन की फाइंड कर सकते हैं। एक्सेलरेशन होता है अपना वेलोसिटी अपॉन टाइम। तो अपने वेलोसिटी की फाइंड की, वेलोसिटी की क्या आ गई? मीटर पर सेकंड, और टाइम की यहाँ पे क्या आ जाएगी? सेकंड। तो सेकंड इंटू सेकंड क्या हो जाएगा? सेकंड स्क्वायर। तो अपनी एक्सेलरेशन त्वरण की एस UNIT हो जाएगी मीटर पर सेकंड स्क्वायर। तो दोस्तों अब आगे देखते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। तो अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है the SI unit of forces. तो मैंने आपको बताया था कि फॉर्मूला तो आना काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बिना फॉर्मूले तो अपन एस UNIT फाइंड नहीं कर सकते। आप रट सकते हो, रटने से कुछ नहीं होगा, पाँच क्वेश्चन रट लोगे, दस रट लोगे, लेकिन एग्जाम में क्वेश्चन कुछ भी आ सकता है, तो अपने को मेथड सीखना पड़ेगा। तो दोस्तों मेथड आप सीखोगे जब क्लास लोगे। तो मैंने इस टॉपिक की काफ़ी मतलब डीप में पढ़ाया आपको अच्छे से, हर आपका हर डाउट क्लियर हो जाएगा। फिर भी कोई डाउट रहे तो कमेंट सेक्शन में लिख देना, मैं आपको करवा दूंगा। तो सबसे पहले अपन देखते हैं फोर्स। तो सबसे पहले अपन फोर्स का फॉर्मूला देखेंगे। एफ is equal to होता है मास इंटू एक्सेलरेशन, ठीक है, द्रव्यमान गुना त्वरण। तो अपन इसकी एस UNIT फाइंड करते हैं सबसे पहले। तो ये हो गया अपना एफ, मास किस में लिखेंगे? केजी में, इंटू एक्सेलरेशन है, मैंने अभी जस्ट ऊपर एक्सेलरेशन की एस UNIT आपको निकाल के दिखाई मीटर पर सेकंड स्क्वायर, ठीक है। तो ये क्या आ गई? मीटर पर सेकंड स्क्वायर। तो फोर्स की एस UNIT होती है केजी मीटर पर सेकंड स्क्वायर, और इसको एक स्टैंडर्ड नाम दिया गया है न्यूटन, न्यूटन, ठीक है। तो अपन ने मतलब फोर्स की S unit KG metre per second square भी सही है और न्यूटन भी सही है, ये डिपेंड करेगा ऑप्शन में क्या दे रखा है। तो दोस्तों मैंने अभी तक आपको पांच इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करवा दिए हैं। ये मतलब एस UNIT कैसे फाइंड करते हैं वो भी मैंने आपको सिखाया है, कितनी फंडामेंटल क्वांटिटीज होती हैं वो बताया है, और मतलब ऐसे सॉरी ये यूनिट सिस्टम कितने टाइप के हैं वो बता दिया है। अब अपन चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर।
तो दोस्तों अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है the SI unit of energy is. तो एनर्जी की एसआई यूनिट क्या होती है? तो फर्स्ट ऑप्शन है जूल, सेकंड है newton metre second, newton metre, ठीक है, थर्ड है अर्ग, फोर्थ है ऑल ऑफ these. तो दोस्तों पहले आप खुद करने की कोशिश करो, अब मैं आपको फिर अब करवाता हूँ। तो देखो दोस्तों ये तीनों ही यूनिट किसकी हैं अपनी, ये तीनों ही यूनिट हैं अपनी एनर्जी की। क्वेश्चन ध्यान से पढ़ो, the unit of energy की एनर्जी कौन कौन सी यूनिट है। मैंने यहाँ पे ये नहीं लिखा कि ऐसे यूनिट कौन सी है, तो मतलब एनर्जी की ऐसे यूनिट तो जूल होती है, पर मैंने ये क्वेश्चन बोला है कि मतलब एनर्जी की यूनिट कौन कौन सी है। तो दोस्तों देखते हैं कैसे आई है। सबसे पहले अपने को यूनिट फाइंड करने के लिए क्या आना चाहिए, फॉर्मूला आना चाहिए दोस्तों। तो फॉर्मूला ये लो अपना फॉर्मूला, ठीक है। तो एनर्जी का फॉर्मूला होता है force into displacement into cos theta होता है, तो लेकिन छोड़ो वो आगे आता है, यहाँ पे थीटा जीरो, जीरो डिग्री है तो ये वन हो जाएगा, ठीक है। तो देख लेते हैं, एनर्जी होता है फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट। तो फोर्स की ऐसी यूनिट क्या होती है दोस्तों, मतलब सबसे पहले देखते हैं फोर्स की ऐसी यूनिट मैंने बताया था आपको न्यूटन या केजी मीटर पर सेकंड स्क्वायर, तो अपने न्यूटन लिख दिया, और ये डिस्प्लेसमेंट दूरी, तो दूरी किसमें लिखेंगे, मीटर में, तो न्यूटन इंटू मीटर, तो अपना बी ऑप्शन तो ठीक हो गया। इसी को एक स्टैंडर्ड नाम दे दिया क्या, जूल, इसी को अपन जूल भी बोल सकते हैं, तो अपना जूल भी सही है। और अर्ग, तो अर्ग भी एनर्जी की एक यूनिट है, तो एक जूल के इक्वल होता है अपना दस की पावर सात अर्ग। तो ये अर्ग कैसे आया, एक जूल से अर्ग कैसे बना, तो ये मैंने आपको जब ये UNIT AND DIMENSION topic पढ़ाया था तो काफ़ी अच्छे से समझाया था, तो आप वो वीडियो देख लेना, वो लेक्चर देख लेना, आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा कैसे आया, कैसे आया है। तो अपन बात कर लेते हैं अब अपने नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। आज का सातवां क्वेश्चन अपना है SI unit of pressure, pressure की एसआई मात्रक क्या होगा, प्रेशर का एसआई मात्रक क्या होगा। तो दोस्तों सबसे पहले मैंने आपको ऑप्शन दे रखे हैं metre per second square, metre upon A square, और अपना C option newton upon metre square, और डी है नन ऑफ these. तो दोस्तों सबसे पहले अपन क्या करेंगे, प्रेशर का फॉर्मूला लिखेंगे। प्रेशर का फॉर्मूला होता है फोर्स अपॉन एरिया, ठीक है। तो दोस्तों सबसे पहले फोर्स को क्या लिखेंगे अपन, फोर्स को न्यूटन में मापते हैं तो न्यूटन लिख दिया, और एरिया मीटर स्क्वायर होता है। तो दोस्तों अपनी इसकी ऐसे यूनिट क्या आ जाएगी, प्रेशर की न्यूटन मीटर स्क्वायर। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा अपना, सी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। तो अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है the dimension formula of velocity. Velocity का, वेलोसिटी की डायमेंशन फाइंड करनी है अपने को। तो इसके अंदर सबसे पहले अपन एस यूनिट फाइंड करेंगे, उससे अपन डायमेंशन फाइंड करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले देखते हैं वेलोसिटी। वेलोसिटी का फॉर्मूला होता है डिस्प्लेसमेंट, ठीक है, अपॉन टाइम, ठीक है। तो इसको डिस्प्लेसमेंट को मीटर में मापते हैं, टाइम को सेकंड में मापते हैं। तो दोस्तों अब डायमेंशन फाइंड करने के लिए अपने को जहाँ भी मतलब ये लेंथ या दूरी दिख जाए वहाँ पे अपन एल वन लिख देंगे, एल लिख देंगे, और जहाँ पे समय दिख जाए वहाँ पे टी वन लिख देंगे, और जहाँ पे मास द्रव्यमान दिख जाए वहाँ पे एम वन लिख देंगे। तो दोस्तों इसके अंदर देखते हैं यहाँ पे कहीं पे अपने को मास दिख रहा है क्या, दूरी मतलब वेलोसिटी के फॉर्मूले कहीं पे द्रव्यमान मास आ रहा है क्या, नहीं आ रहा। तो दोस्तों इसके अंदर है डिस्प्लेसमेंट और टाइम आ रहा है, मतलब दूरी और समय आ रहा है। तो एम तो हो जाएगा अपना जीरो, एम की कोई पावर नहीं होगी। ये अपना क्या है, दूरी, तो इसको क्या लिख देंगे एल वन, और टाइम कितना है टी, तो अपन इसको टी वन नीचे लिखेंगे, ठीक है, टी की पावर नीचे वन है, ठीक है, यहाँ पे लिख देता हूँ मैं एल वन, ये अपनी टी की पावर वन है नीचे, तो ऊपर जाके किस नीचे प्लस की तो ऊपर जाके किसकी हो जाएगी माइनस की। तो दोस्तों ये आ गई अपनी किसकी, वेलोसिटी की DIMENSION आ गई। तो ये मैंने आपको DIMENSION फाइंड करना भी सिखाया है, तो देख लेना आप वीडियो, ठीक है। तो दोस्तों इसके अंदर देख लेते हैं कौन सा ऑप्शन अपना बैठ रहा है, तो ये माइनस वन, ठीक है दोस्तों, तो ये भी नहीं बैठ रहा, ठीक है, गलत है। ये भी टी की पावर प्लस वन है, गलत है, और यहाँ पे तो टी है ही नहीं तो ये भी गलत है, और टी की पावर माइनस वन, एल की पावर वन और एम की पावर जीरो, तो ना फोर्थ ऑप्शन सही है। तो दोस्तों ये DIMENSION आपको फाइंड करना थोड़ा तो आइडिया लग गया होगा कैसे फाइंड करते हैं, और आप वो क्लास ले लें जो मैंने आपको पढ़ाया है तो आपको काफ़ी अच्छे से क्लियर हो जाएगा। तो अपन दोस्तों बात कर लेते हैं द DIMENSION ऑफ वर्क, तो वर्क की DIMENSION क्या होगी। तो दोस्तों सबसे पहले इसके अंदर भी अपन फॉर्मूला यूज करेंगे। वर्क क्या होता है, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट। तो फोर्स की ऐसे UNIT होती है, सबसे पहले तो अपन लिख देते हैं केजी मीटर पर सेकंड स्क्वायर में। आपको जस्ट पहले ये निकाल के फाइंड मतलब निकाल के बताइए कि फोर्स की ऐसे UNIT कैसे फाइंड किया अपन ने, और डिस्टेंस को अपन मीटर में लिखेंगे। तो दोस्तों बात कर लेते हैं सबसे पहले केजी, तो यहाँ पे अपन लिख देंगे एम, ठीक है, इन एम अपना वन हो गया, ठीक है। अपने क्या दे रखा है केजी मीटर, एम, एम और एम की तो हो जाएगा एम की पावर टू, ठीक है। तो एल टू, जहाँ पे अपने को दूरी दिख जाए, मतलब दूरी दिख जाए वहाँ पे अपन एल लिख देंगे। अब एल की पावर यहाँ पे दो हो गई तो ठीक है एल टू लिख दिया, और नीचे क्या है सेकंड, तो इसको टी की पावर टू, तो नीचे किसका है प्लस को, ऊपर जाके किसका हो जाएगा माइनस का। तो दोस्तों देख लेते हैं अपनी एस UNIT आ गई एम वन एल टू और टी की पावर माइनस टू। तो देखते हैं कौन से ऑप्शन में अपना, तो ये अपना दिख रहा है एम वन एल की पावर टू और टी की पावर माइनस दो, तो अपना ये थर्ड ऑप्शन सही हो गया। तो दोस्तों कोई डाउट रह जाए तो कमेंट सेक्शन में बता देना, और आपको मतलब किसी भी क्वांटिटी के ऐसे UNIT या DIMENSION फाइंड करनी हो जो आपसे नहीं बन रही तो कमेंट सेक्शन में लिख देना, मैं आपको फाइंड करके बता दूँगा कैसे होगी। तो दोस्तों अपन आगे देख लेते हैं अपना लास्ट क्वेश्चन, दसवां क्वेश्चन। तो अपना क्वेश्चन है the SI unit of DIMENSION, the SI unit and DIMENSION of density. तो अपने को डेंसिटी के ऐसे UNIT और DIMENSION फाइंड करनी है। तो अपन देखो सबसे पहले देखते हैं ऐसे UNIT मतलब अपने को फाइंड करने के लिए तो इसका फॉर्मूला आना चाहिए, तो मैं आपको ये डेंसिटी का फॉर्मूला बता देता हूँ, ठीक है। तो इसका फॉर्मूला होता है अपना <coughs> मास अपॉन वॉल्यूम, ठीक है दोस्तों। तो मास को अपन किसमें मतलब मापेंगे, ठीक है, तो केजी में, और वॉल्यूम क्या होता है अपना मीटर क्यूब। तो दोस्तों इसकी ऐसे यूनिट तो निकल के आ गई केजी मीटर क्यूब, अपन इससे अपन डायमेंशन फाइंड करेंगे। तो ठीक है दोस्तों, देखो जहाँ पे भी अपने को क्या दिख जाए मास, तो वहाँ पे क्या लिख देंगे एम वन, और ये क्या है अपना मीटर स्क्वायर, तो ये मीटर क्यूब सॉरी, तो ये क्या है एक दूरी है, ठीक है। तो इसको क्या लिखेंगे एल की पावर थ्री। तो दोस्तों देख लेते हैं इसकी एस डायमेंशन आ जाएगी एम की पावर वन, तीन नीचे किसका है प्लस का, एल की पावर थ्री नीचे प्लस को ऊपर जाके माइनस का, एल की पावर थ्री और टी की पावर जीरो, ठीक है। तो दोस्तों ये अपना हो गया मतलब डेंसिटी की ऐसे यूनिट और डायमेंशन। तो दोस्तों मैंने आपको बता दिया कि कैसे फाइंड कर सकते हैं। तो आपको अगर मेरी आप UNIT AND DIMENSION वाली क्लास ले लोगे तो आपको ज़िंदगी में कभी UNIT AND DIMENSION रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्यों और हर एग्जाम में UNIT AND DIMENSION का एक क्वेश्चन देखने को मिल जाता है। अगर आप वो क्लास लोगे अच्छे से पूरी तो आप मेरा दावा गारंटी है आपका एक भी क्वेश्चन किसी भी एग्जाम में गलत नहीं होगा। तो दोस्तों इसके अंदर कुछ समझ नहीं आए हो तो कमेंट सेक्शन में बताइए, और आपको किसी क्वांटिटी की ये ऐसे यूनिट या डायमेंशन नहीं बन रही है, आपसे नहीं निकल रही, तो कमेंट सेक्शन में बताइए, मैं आपको निकाल के बता दूंगा। तो दोस्तों इस चैनल मतलब आपको अगर जनरल साइंस में फिजिक्स और केमिस्ट्री में अगर आपको कोई भी डाउट होगा वो क्लियर हो जाएगा, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको कोई भी नया वीडियो है उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। और दोस्तों कमेंट सेक्शन में बताइए आपको मतलब किस टॉपिक के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चाहिए, कौन सा टॉपिक पढ़ना है फिजिक्स और केमिस्ट्री से, तो मैं आपको वो पढ़ा दूंगा। तो THNKU SO MUCH, मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में जल्दी ही।